प्रदेश में लगे कोरोना कर्फ्यू के बीच मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय मापदंडों के अनुसार यदि पॉजिटिविटी दर पाँच प्रतिशत से नीचे आता है तो यह कोरोना संक्रमण की नियंत्रित होने का संकेत है। ऐसे ज़िले जहाँ कोरोना संक्रमण की पॉजिटिविटी दर पाँच प्रतिशत से नीचे आ गई है, वहाँ सत्रह मई के बाद धीरे धीरे वैज्ञानिक ढंग से कोरोना कर्फ्यू को हटाया जा सकेगा। जिन जिलों में पॉजिटिविटी रेट बढ़ा रहेगा, वहाँ कोरोना कर्फ्यू नहीं खुलेगा। बता दें कि जिलों के आंकड़े देखें तो केवल चार ज़िले खंडवा, भिंड, बुरहानपुर और छिंदवाड़ा में पॉजिटिविटी रेट पाँच प्रतिशत से नीचे है। मध्य प्रदेश में कोरोना का पॉजिटिविटी रेट चौदह प्रतिशत तक है, जहाँ यह पाँच प्रतिशत से नीचे आने में फ़िलहाल वक्त लगेगा। मुख्यमंत्री ने बुधवार को प्रदेश की जनता के नाम संदेश के दौरान अपील की कि वे कोरोना कर्फ्यू का कड़ाई से पालन करें। कोरोना संक्रमण को रोकने में व्यापक जनसहयोग मिल रहा है। कोरोना कर्फ्यू का कड़ाई से पालन होने से कोरोना महामारी धीरे धीरे नियंत्रण में आ रही है। कोरोना के नए संक्रमित प्रकरणों की संख्या प्रदेश में अब चार अंकों में आ गई है। प्रदेश में 32 दिन में पॉजिटिविटी रेट 25 प्रतिशत से घटकर 14 प्रतिशत हो गया है। सबसे अधिक पॉजिटिविटी रेट 19 अप्रैल को 25 प्रतिशत दर्ज की गई थी। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमें निश्चिंत नहीं होना है, अभी अधिक सावधानी की ज़रूरत है। कोरोना संक्रमण को पूरी तरह से समाप्त करने के लिए लंबा सफ़र तय करना है। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना वायरस अपने आप कम फैलता है, यह वायरस हमारे व्यवहार से ज़्यादा फैलता है। यदि हम शादी ब्याह, भीड़ और बड़े समारोह में गए तो कोरोना संक्रमण तेज गति से फैलेगा। जन सहयोग से लागू कोरोना कर्फ्यू जब तक है, तब तक कोई भी घरों से बाहर न निकले। मई माह में शादी ब्याह न करें और जून माह में कोरोना संक्रमण नियंत्रित होने पर शादी ब्याह आदि आयोजन छोटे स्तर पर किए जा सकते हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोरोना संक्रमण कुछ गांवों में भी फैला है। इसे नियंत्रित करने के लिए किल कोरोना अभियान चल रहा है। सरकारी अमला मेहनत के साथ घर घर दस्तक दे रहा है। सरकारी अमले के साथ राजनीतिक, सामाजिक कार्यकर्ता और गाँव के वरिष्ठ जन शामिल है। मुख्यमंत्री चौहान ने कहा कि यदि सर्दी, खांसी, बुखार है, कोरोना के लक्षण है तो छुपाएँ नहीं, बताएँ और उपचार संभव है। सरकार ने निःशुल्क उपचार की व्यवस्था भी की है।